इतने सारे लोगों ने ये वाली रील मुझे शेयर की है कि प्रीति ये वाला ड्रेस बनाना बताओ, तो आज मैं इसलिए आपको यही वाला ड्रेस बनाना बताने वाली हूँ। और ये हम बना रहे हैं सेम ऐसा ही, आप लोगों ने पूछा ही यही है इसलिए यही बनाने वाले हैं। तो इसका जो नेक बनाने वाले हैं halter neck collar, back side से हमारी जिप रहने वाली है। इसके बाद जो यहाँ की चोली है उसमें हमारी यहाँ से पिनटक्स टाइप की रहेंगी, स्लीव्स रहेंगी हमारी बलून वाली। यहाँ से उसमें चुन्नट नहीं है, केवल यहाँ पे इलास्टिक लगी हुई है, थोड़ी सी लॉन्ग स्लीव्स हैं। और वो तो यहाँ पर हम एक वेस्ट में बेल्ट देने वाले हैं और नीचे का जो घेर रहेगा वो हम गैदर्स वाला रखेंगे यहाँ से, और घेर में नीचे साइड पीको कर लेंगे। तो इस टाइप की हम पूरी फ्रॉक डिजाइन करने वाले हैं और आप लोगों की रिक्वेस्टेड वीडियो है, इसलिए प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जब मैंने सपना चौधरी मैम की एक सलवार कटिंग एंड स्टिचिंग डाली थी तो उसमें किसी ने मुझसे कमेंट करके पूछा था प्रीति ये सलवार कितने मीटर में बनेगी, तो मैंने वीडियो में बताया है। जिसने भी वो कमेंट किया था उनके कमेंट के रिप्लाई में जो हमारी प्यारी सी सब्सक्राइबर हैं उन्होंने उस कमेंट का रिप्लाई कर दिया था कि ये सलवार पाँच मीटर में बनेगी। तो मुझे आपका कमेंट बहुत ही अच्छा लगा, थैंक यू सो मच मेरी हेल्प करने के लिए। तो ऐसे ही आप लोग प्यार करते रहिए और सपोर्ट करते रहिए। तो चलिए आप करते हैं इस वाली ड्रेस की कटिंग करना स्टार्ट। इस ड्रेस को बनाने के लिए हम सॉफ्ट जॉर्जेट फैब्रिक का यूज कर रहे हैं। ये फैब्रिक हमने पाँच मीटर लिया है। इस फैब्रिक की विड्थ 43 इंच की है। ये हो गया हमारा मेन फैब्रिक। लाइनिंग के लिए हम क्रेप फैब्रिक का यूज कर रहे हैं। ये फैब्रिक हमारा चार मीटर है और इस फैब्रिक की विड्थ 40 इंच की है। और ये रहा हमारा मेजरमेंट। लंबाई हम बयालीस इंच रखेंगे। चोली हमारी चौदह इंच की है, सीना है कमर है पच्चीस इंच की, स्लीव्स हम बाईस इंच की तैयार रखने वाले हैं, साथ हमारी फिटिंग रहेगी। नेक जो है हम कॉलर वाला बना रहे हैं, तीन इंच डीप रखेंगे। अस्तर को हमें खोल के सिंगल कर लेना है। यहाँ से लेंगे, इसको एक बार फोल्ड कर देंगे और एक बार और फोल्ड कर देंगे। तो ये फैब्रिक हो गया हमारा फोर फोल्ड। यहाँ से फैब्रिक को सीधा करने का निशान लगा लेंगे। शोल्डर हमारे सात इंच के हैं, सात इंच पर निशान लगा देंगे और 1.5 इंच मतलब डेढ़ इंच शोल्डर को डाउन कर देंगे। क्रॉस लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद यहाँ से हमें इंची टेप को रखना है। आर्मोल्स की गोलाई रखेंगे हम साढ़े छह इंच। अब रखेंगे हम यहाँ सेंटर से इंची टेप को और चोली हमारी चौदह इंच की है तो पंद्रह इंच पर निशान लगाएंगे। आधे इंच सिलाई में यहाँ पर चला जाएगा और आधे इंच यहाँ पर चला जाएगा, तो चोली हमारी चौदह इंच की बनके तैयार आ जाएगी। अब लगाएंगे हम इसमें फिटिंग के निशान। चेस्ट की फिटिंग हमारी साढ़े आठ इंच की है और कमर की फिटिंग हमारी सात इंच की है। अब यहाँ पर हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और इस लाइन को भी लंबा कर देंगे। यहाँ से भी एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देना है। इन दोनों निशान को आपस में मिला देंगे। दो इंच का हम यहाँ पर मार्जिन रख लेंगे। अब यहाँ से इंची टेप को रखना है, एक इंच पर आर्मोल्स की गोलाई देंगे। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ पर एक कट लगा देंगे और एक कट हम यहाँ पर लगा देंगे। इन दोनों पार्ट को हम अलग-अलग कर लेंगे। पहले हम बैक पार्ट ले लेंगे। बैक पार्ट में गले की विड्थ हम रखेंगे पौने तीन इंच।
और गले की लंबाई हमें रखना है एक इंच। इस तरह से राउंड करके इसको मिला देंगे और यहीं से इसकी कटिंग कर देंगे। बैक पार्ट का काम कंप्लीट हो गया है। अब लेंगे फ्रंट पार्ट। फ्रंट पार्ट में भी गले की विड्थ हम पौने तीन इंच रखेंगे और गले की लंबाई हमें तीन इंच लेनी है। लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे। अगर आपका साइज ज़्यादा हो तो आप इस लंबाई को साढ़े तीन भी ले सकते हैं। यहाँ से इसको राउंड करेंगे, इसी निशान के ऊपर से इसकी कटिंग करेंगे। अब हमें यहाँ पर फ्रंट साइड पौने एक इंच की एक्स्ट्रा गोलाई करनी है। इसमें यहाँ से इस तरह से लेंगे और ये देखिए ऐसी गोलाई आएगी हमारी। तो हमारी गोलाई भी कटिंग हो गई और हल्टर नेक के लिए हमारी नेक की गहराई भी कटिंग हो गई। बस आपको इसमें ही ध्यान रखना है, अगर आपकी हाइट और हेल्थ दोनों ज़्यादा हैं तो आप इस लंबाई को साढ़े तीन ही रखिएगा, तीन मत रखिएगा। मेरी हाइट और हेल्थ के हिसाब से मैंने इसको तीन इंच रखा है। तो फ्रंट एंड बैक दोनों साइड की चोली हमारी कटिंग हो गई है। अब हम अस्तर में से नीचे वाला घेर कट करेंगे। अस्तर को खोल के सिंगल कर दिया है, दूसरी वाली किनारी पर जाएंगे और यहाँ से इसको डबल कर लेंगे। डबल करने के बाद इसको हम यहाँ से एक बार और फोल्ड कर देंगे। यहाँ से कपड़े को सीधा करने की एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ से हमने पहले ही ऊपर साइड चौदह इंच की चोली निकाल ली है। आधे इंच सिलाई का माइनस करके हम इसमें साढ़े तेरह इंच ऊपर छोड़ देंगे चोली का। और अब जाएंगे नीचे साइड। हमारी जो फ्रॉक बन रही है उसकी लंबाई 42 इंच की है, तो अस्तर को हम फिक्स 42 रख लेंगे। एक इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा तो एक इंच हमारा अस्तर छोटा हो जाएगा, तो हमारा बाहर भी नहीं दिखेगा। अब यहीं से हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और तीन इंच पर इस तरह से राउंड कर देंगे हल्का सा। तीन इंच इसके कोने हम कट कर देंगे ताकि ये बाहर नहीं लटके। अब यहीं से सीधी कटिंग कर देंगे। चोली को इस तरह से बराबरी से रखना है, यहाँ की लाइन एकदम बराबर आनी चाहिए। अब ये वाला जो निशान है यहीं से हम फिटिंग का निशान लगा लेंगे और यहाँ से मार्जिन का निशान भी लगा लेंगे। इस वाले निशान को इस वाले निशान से इस तरह से मिला देंगे। अब इसी निशान के ऊपर से कटिंग कर देंगे। तो नीचे के घेर का अस्तर भी हमारा निकल गया है, इसको साइड में कर देंगे। अब ये जो फैब्रिक बचा है ये हमारा कम बचा है, इसमें से हम ट्राउज़र बनाएंगे। और अब आप लोग सोच रहे होंगे चार मीटर तो टोटल फैब्रिक था, उसमें से इतना कम फैब्रिक बचा है तो इसमें ट्राउज़र कैसे बनेगा। कम फैब्रिक में भी मैंने आपको ट्राउज़र बनाना सिखाया है इस वाली वीडियो में, और इस वीडियो को आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो इस फैब्रिक को तो साइड में कर देते हैं और ये वाला जो फैब्रिक बचा है इसमें से हमारी कॉलर बन जाएगी। तो जॉर्जेट के फैब्रिक को हमने यहाँ से सिंगल करके ले लिया है। अब यहीं से हम जाएंगे दूसरी वाली किनारी पर और इसको यहाँ पर मिला देंगे और इसको डबल कर लेंगे। यहाँ से डबल करने के बाद इसको हमें यहाँ से फोल्ड कर देना है और इसको हमने पंद्रह इंच तक फोल्ड किया है। और यहाँ से हमने थोड़ा सा फैब्रिक बचा दिया है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा एलाइन टाइप की नहीं चाहिए। तो यहाँ से हम कपड़े को सीधा करने का एक निशान लगा देंगे। इसके बाद एक निशान लगाएंगे हम आधे इंच नीचे से, यहाँ से हम कटिंग करेंगे और यहाँ से हमारी सिलाई आएगी, तो इतना हमारा सिलाई मार्जिन को हो जाएगा। अब हमें यहाँ से इंची टेप को रखना है और हमारी स्लीव्स की लंबाई 22 इंच की है। एक इंच हमारा नीचे सिलाई में फोल्ड होने में चला जाएगा तो हो गई हमारी 23 इंच। और 23 के बाद हमारी जो स्लीव्स है यहाँ से थोड़ा सा इकट्ठी भी हो रही है, तो एक इंच हम उसको यहाँ से बढ़ा देंगे कि थोड़ा सा हमारा यहाँ से इकट्ठी भी हो जाए। तो हम 24 इंच पर निशान लगाएंगे। 22 की स्लीव्स है तो 24 पर लगाना है आपको। और यहीं से एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। चेस्ट का चौथा भाग हमारा साढ़े आठ इंच निकला था, तो साढ़े आठ में एक इंच सिलाई मार्जिन का प्लस करके यहाँ पर हमें साढ़े नौ इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और साढ़े तीन इंच हम स्लीव्स को डाउन कर देंगे, स्लीव्स के आर्मोल्स को। इस वाले निशान को और इस वाले निशान को मिलाते हुए हम आर्मोल्स का शेप दे देंगे। अब इस वाले निशान से ये वाला जो निशान है इसको मिलाएंगे। इस तरह से हमने इसको मिला दिया। अब यहीं से इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ पर सेंटर का एक कट लगा देंगे। देखिए स्लीव्स की हमारी कटिंग हो चुकी है। यहाँ से दो पार्ट हटाएंगे, ऊपर के दो हमने हटा दिए, नीचे वाले दो में गोलाई कर देंगे। स्लीव्स को साइड में करेंगे। ये वाला जो फैब्रिक बचा है यहाँ से, इसमें से हमें चोली निकाल देना है। अब इसी के बराबरी से कटिंग कर देंगे। इसी के बराबरी से हमने इसकी कटिंग कर ली है। यहाँ से ये खुला वाला हिस्सा है, ये खुला हिस्सा जो हमने कटिंग किया है अभी, यहाँ से खुला इसीलिए कट किया है क्योंकि ये बैक साइड के लिए है और बैक साइड हमारी यहाँ पर जिप लग जाएगी, इसीलिए। अब बची हमारी फ्रंट साइड की चोली, तो फ्रंट वाली चोली को साइड में कर लेंगे और बैक वाली को हटा देंगे। अब ये जो फैब्रिक है हमारा, यहाँ से इसको एक सिंगल ले लेंगे और एक को हटा देंगे और यहाँ से इसको फोल्ड कर देंगे। अब हम अपनी फ्रंट वाली चोली लेंगे और इसको यहाँ पर रखेंगे। यहाँ से तो सीधा ही रखेंगे, यहाँ से ऐसे शेप में कटिंग कर देंगे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमने इसकी बराबरी से कटिंग कर दी, यहाँ से भी कर दी। अब इसकी कटिंग तो हमारी हो चुकी है। अब इसमें हमें यहाँ पर ये वाला जो फैब्रिक हमने एक्स्ट्रा लिया है, यहाँ पर इसमें हम इस तरह से प्लेट्स बनाएंगे इसके ऊपर पिनटक्स टाइप से। तो यहाँ से लेके यहाँ तक तो हमारा फैब्रिक मार्जिन में चला जाएगा, तो इसको तो हमें लेना ही नहीं है। लेकिन यहाँ जो नीचे साइड जो फैब्रिक है ये हमारा यहाँ साइड की फिटिंग में आता है और नीचे जाता है, तो ये थोड़ा सा यहाँ से फूलता है तो हमें दिक्कत देता है। तो हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो हमारा फिटिंग का निशान रहेगा इससे एक इंच अंदर तक यहाँ पर हम कट लगा देंगे। यहाँ तक हमें इसमें प्लेट्स नहीं बनानी है, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इस वाले फैब्रिक में हम चुन्नट बनाएंगे। अब ये जो हमारा फैब्रिक बचा है इसमें से हम नीचे का घेर निकालेंगे। ये फैब्रिक हमारे पास बचा है साढ़े तीन मीटर, तो इसको हमें लेना है और दूसरी वाली किनारी पर जाना है और दोनों किनारी को यहाँ से मिलाकर इसको डबल कर लेना है और इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ से इसको इस तरह से रखेंगे। अब यहाँ से इसकी किनारी को कटिंग करके हटा देंगे। तो यहाँ से हमारा इतना सिलाई में चला जाएगा। चौदह इंच इंची टेप को ऊपर छोड़ देंगे चोली का। अब यहाँ से हमें अपनी लंबाई लेना है, तो हमारे फ्रॉक की लंबाई है 42 इंच और आधे इंच इसमें हमारा पीको में चला जाएगा, तो आधे इंच हम पीको का बढ़ा देंगे। अब यहाँ से लेके यहाँ तक ये फैब्रिक हमारा आ रहा है 29 इंच का, तो हम 29 29 पर निशान लगाते जाएंगे।
अब यहीं से कटिंग कर देंगे। अब यहाँ पर सेंटर का कट लगा देंगे। अब यहीं से हम जाएंगे, यहाँ से दो हिस्से तो हमारे खुले हुए हैं और एक हिस्सा हमारा बंद है, तो यहाँ से इसकी भी कटिंग करके इसको खोल देंगे। तो ये हमारे घेर की कटिंग भी हो चुकी है। इसी के साथ हमारी फ्रॉक की कटिंग कंप्लीट हो गई है। ये हमारा घेर, ये घेर का अस्तर, ये हमारी फ्रंट साइड की चोली और ये अस्तर, ये बैक साइड की चोली, ये रही हमारी स्लीव्स। और इनका बनने के बाद बिल्कुल वैसा ही लुक आएगा जैसा आप लोगों ने मुझे फोटो भेजा था। तो कटिंग तो कंप्लीट हो चुकी है, तो आपको कटिंग कैसी लगी फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। तो चलिए अब इसकी स्टिचिंग करना स्टार्ट करते हैं। पहले हमें बनाना है फ्रंट साइड की चोली, तो इसको हम लेंगे और ये वाला जो हमारी जॉर्जेट वाला फैब्रिक है, यहाँ से इस तरह से छोटी छोटी प्लीट्स इसमें बनानी है। फ्रंट वाले अस्तर को खोल के सीधा करके रखा है, निशान वाली साइड हमारी नीचे है। जॉर्जेट वाले फैब्रिक को इसके ऊपर हमने यहाँ पर रख दिया है। इस तरह से इसको मिलाएंगे और जैसे हमने ये वाला कट लगाया है, यहीं से इधर से हम इसमें प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। ये हमारा फिटिंग का कट है, इसके एक इंच अंदर से हमें प्लेट्स बनानी है। प्लेट्स का साइज हमें हाफ हाफ इंच रखना है। ये हमारी चोली का सेंटर का कट और ये जॉर्जेट वाले फैब्रिक के सेंटर के कट यहाँ पर दोनों आपस में मिल गए हैं। तो यहाँ पर ये वाली प्लेट्स बनाने के बाद अब इसको हमें यहाँ से इस तरह से लेना है और अस्तर को इस साइड छोड़ देना है। अब ये वाली जो प्लेट्स हैं इनको हमें ऐसे सीधा सीधा बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? इस तरह से। ये जो हमारी प्लेट्स की गहराई है, यहीं से इतना ही फैब्रिक हमें यहाँ पर भी लेना है, इसके सामने बिल्कुल सेंटर में बराबर फैब्रिक लिया, सिलाई लगा देंगे और यहाँ पर आपको कच्ची सिलाई लगानी है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक सारी प्लेट्स हमने इसमें बना दी हैं। अब हम इनमें आयरन कर लेंगे। इस तरह से आपको लेना है और यहाँ से ऐसे पकड़ना है टाइट करके एकदम सीधा है और ऐसे लगाएंगे। ये आ गया हमारा सीधा आ रहा है ना एकदम, यहाँ से ऐसे खींच के पकड़ना है और प्रेस लगा देनी है। पूरी प्लेट्स में हमने अच्छे से आयरन लगा दी है। अब इसको यहाँ से लेके यहाँ तक अटैच कर देंगे। इसको सभी जगह से अटैच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक की हमने फिनिशिंग कर दी है। अब हम बनाएंगे बैक पार्ट। तो ये हमने बैक वाले असर को भी यहाँ से खोल दिया है। ये जो हमारी बैक वाली जॉर्जेट है, यहाँ से इसको खोल देंगे और सीधा करके रखेंगे। इसके ऊपर अस्तर को रख लेना है। अब यहाँ से पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना मार्जिन लेकर सिलाई लगा देंगे। यहाँ दोनों साइड हमने सिलाई लगा दी है। मार्जिन हमारा इसी साइड रहेगा और इसी साइड हम अस्तर को पलट देंगे और इसके ऊपर एक फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। अब इसको हम यहाँ से पलट देंगे पलटने के बाद इसको हम यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक कच्ची सिलाई लगाकर अटैच करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसकी फिनिशिंग कर देंगे। इसमें हमने सभी जगह कच्ची सिलाई लगाकर इसको अटैच भी कर दिया, एक्स्ट्रा फैब्रिक की फिनिशिंग भी कर दी। ये तो हमारा रेडी हो गया है और इसी के जैसे हमने इस वाले पार्ट को भी रेडी कर लिया है। अब इसको ऐसे ही रखना है और इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को उल्टा करके रख देंगे। यहाँ से शोल्डर को मिलाएंगे, डबल सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे दोनों को। दोनों शोल्डर को हमने अटैच कर दिया है। अब इसकी हमें कॉलर कटिंग करनी है तो इसको हमें यहाँ से ऐसे डबल कर लेना है। ये हमने पेपर बकरम लिया है, इसको यहाँ से फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद ये जो हमारी नेक है ना, नेक जब हमने अस्तर में कट किया था तो उसमें से ये जो फैब्रिक निकला था ये वो वाला फैब्रिक है। इसको फोल्ड करने के बाद हमने अपने नेक को ले लिया है। नेक को हमें यहाँ से रखना है, ये जो ओपन वाली साइड है यहाँ से बैक वाला जो पार्ट है ना, इसको ऐसे दोनों को आपस में मिलाएंगे। मिलाने के बाद यहाँ पर हमें एक निशान लगाना है और निशान से इसको इस तरह से रखना है। ये जो शोल्डर की सिलाई है यहाँ पर एक मार्क कर देंगे। नेक वाला फैब्रिक निकला था अस्तर में से, इसको लिया और लेने के बाद इसको ऐसे रखेंगे दिया। अब यहीं से हम इसमें निशान लगा देंगे और यहाँ से हमें इसकी विड्थ रखनी है पौने तीन इंच और यहीं से ऐसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है, क्योंकि इसकी विड्थ भी हमने पौने तीन इंच रखी थी इसीलिए। अब यहाँ से हमें एक एक इंच पर निशान लगाते जाना है। अब हमें यहाँ से इतना सा मार्जिन लेते हुए इसको हमें कटिंग करना है। तो ये देखिए, ये हमारी कॉलर की कटिंग हो गई है। इसकी कटिंग करने के बाद इसको हम फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर देंगे। इसको फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करने के बाद इसके नीचे हमने एक जॉर्जेट का फैब्रिक रख लिया है। अब इसी के बराबरी से हमें आधे इंच का मार्जिन लेके इसकी कटिंग कर देनी है। अब इसको हम इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद एक एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर इसको रखना है और यहाँ बकरम के बिल्कुल बगल से सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। यहाँ से इसको अटैच कर दिया और इसकी कटिंग कर दी। अब इसमें गोलाई है तो यहाँ पर कट्स लगा देंगे। अब यहाँ पर भी हमें हाफ इंच का मार्जिन रखना है और इसकी कटिंग कर देना है। इसकी कटिंग करने के बाद हमने एक सेंटर का कट लगा दिया है। अब इसको हमें बैक साइड करना है। ये जो पट्टी है इसको इधर पलट देना है और इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। अब इसको यहाँ से ऐसे पलट देंगे। अब इस वाले सेंटर के कट को और ये जो कॉलर का सेंटर का कट है इसको यहाँ पर ऐसे आपस में मिला देना है और यहीं से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। अब हमें यहाँ से इस साइड से जाना है और अब हम कॉलर को नीचे कर लेंगे, अपनी चोली को ऊपर कर लेंगे और सिलाई लगाएंगे। यहाँ से इसको अटैच कर दिया। इसके बाद यहाँ पर इसको इस तरह से ऐसे पलटना है, यहीं से इसको सीधा कर देंगे। सेकंड वाली साइड भी हमें इसको इस तरह से अटैच कर देना है। यहाँ से इसको सीधा करने के बाद इसको पलट के पूरी कॉलर को सीधा कर देंगे। अब यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। यहाँ से हमने इसको अटैच कर दिया है। अब हमें बैक साइड जिप लगानी है तो इसको हमें इस तरह से रख लेना है और लेना है अपनी जिप को यहाँ से खोल देंगे। इसको ये जो स्टॉपर लगा हुआ है यहाँ से इस तरह से लेंगे हम और यहीं से इसमें सिलाई लगाएंगे पॉइंट की।
अब यहाँ से जिप को लगा देंगे। लगाने के बाद नीचे तक सिलाई लगाएंगे। एक साइड लगा दी है। अब इस वाले पार्ट को लेंगे और यहाँ से इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे, ऐसे रखेंगे और इस तरह से। अब यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें भी इस साइड सिलाई लगा देंगे। साइड भी हमने जिप लगा दी है। अब ये जो ऊपर मार्जिन है इसको हमें इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करके इसमें यहाँ पर सिलाई लगा देंगे दोनों साइड। तो जिप हमारी लग चुकी है। इसी के साथ फ्रंट एंड बैक पार्ट हमारा बन गया है और चोली रेडी हो गई। अब हमें इसमें लगानी है स्लीव्स। तो ये हमने अपनी स्लीव्स को ले लिया है। अब इसको हमें यहाँ से सिंगल करके लेना है और इसमें हमें यहाँ पर लगानी है इलास्टिक। इलास्टिक पे यहाँ से लेके यहाँ तक आठ इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि हमारी स्लीव्स की फिटिंग सात इंच है, आधे इंच सिलाई मार्जिन में चला जाएगा, इसलिए आठ इंच पर निशान लगा दिया। इसको यहाँ पर रखना है, यहाँ से इसको फोल्ड कर दिया, किनारी पर पक्की सिलाई कर देंगे। अब यहीं से इसको अंदर करते जाएंगे, अटैच करते जाएंगे। ध्यान रखना है कि इलास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए, सिर्फ फैब्रिक के ऊपर ही हमें सिलाई लगानी है। अब यहाँ से लेके यहाँ इसमें इलास्टिक तो अटैच कर दी है। अब यहाँ से हमें इलास्टिक को खींचना है और मार्जिन को इकट्ठा करते जाना है। जब तक खींचना है जब तक निशान बाहर नहीं आ जाए। ये रहा हमारा निशान। यहीं पर हमें इस फैब्रिक को रखना है और यहीं पर पक्की सिलाई कर देनी है। निशान के पास से पक्की सिलाई लगाकर इसको हमने कट कर दिया है। इलास्टिक इसमें हमारी लग चुकी है। मार्जिन को सभी जगह फैला देना है। ये देखिए, ये हमारी स्लीव्स बन गई है। इसी के जैसे हमने सेकंड वाली स्लीव्स को भी बना दिया है। अब नॉर्मल स्लीव्स की तरह हम स्लीव्स को अटैच कर देंगे। स्लीव्स को हमने अटैच कर दिया है। अब हमें यहाँ पर घेर अटैच करना है। तो यहाँ पर हमने अपने घेर को ले लिया है। अस्तर को सिंगल करके लेंगे और यहाँ से एक और ये दो, दो पलटी में फोल्ड कर देंगे। घेर को हमने फोल्ड कर दिया है। अब हमें अपनी जॉर्जेट को ले लेना है। इसमें हमें यहाँ पर हाफ हाफ इंच की प्लेट्स बना देनी है। इसके नाप से दो इंच सिलाई मार्जिन का छोड़ देंगे। अब यहाँ से प्लेट्स बनाएंगे सुई की हेल्प से। हाफ हाफ इंच की प्लेट्स बनानी है हमें। प्लेट्स बनाने के बाद इसको अस्तर के ऊपर अटैच कर देंगे। अब हमें इसको चोली में अटैच करना है। तो इसके पहले हम एक फैब्रिक लेंगे जिसकी लंबाई हमारी साढ़े छः इंच है। इसको यहाँ से फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद इसको यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच करेंगे पहले। फिर हम ये वाला पार्ट लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको भी अटैच कर देंगे। यहाँ पर सिलाई लगाकर इसको अटैच कर दिया। अब यहाँ से इसको पलट देंगे। पलटने के बाद ये जो हमारा फैब्रिक है बीच में, ये हमारा बेल्ट बनेगा। कैसे बनाना है, इसको पूरा ऊपर साइड कर देंगे। सिंगल फैब्रिक लेंगे और इसको आधे इंच नीचे कर देंगे और इसमें से फिर हमें एक सिंगल ऊपर वाला ही फैब्रिक लेना है, इसको इतना नीचे करना है और फिर एक बार और प्लेट बना देंगे और एक प्लेट और बना देंगे।
इस तरह से हम इसमें प्लेट्स बनाएंगे और ऐसी प्लेट्स हमें इस साइड भी बना देनी है। यहाँ पर प्लेट्स बना दें, यहाँ पर भी बना दें। ये देखिए ऐसे आ जाएंगे, इनके ऊपर प्रेस लगा देंगे। जैसे हमने इस वाले पार्ट को रेडी किया है इसी तरह से हम इस वाले पार्ट को भी रेडी करके अटैच कर देंगे। पार्ट को भी हमने अटैच कर दिया है। अब इसमें हमें फिटिंग करनी है तो इसको इस तरह से मिला देंगे। ये जो निशान है इसके ऊपर से फिटिंग लगाएंगे, यहाँ से जाएंगे और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और ऐसे फिटिंग हम इस साइड कर देंगे। यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक दोनों साइड की फिटिंग हमने कर दी है और यहाँ पे सिर्फ हमने हाफ हाफ इंच ही दबाया है। अब अस्तर को हटा देंगे और दोनों जॉर्जेट वाले फैब्रिक को पकड़ना है और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। इसके बाद अस्तर को लेंगे और जॉर्जेट वाले दोनों फैब्रिक ले लेंगे। इस पे सिलाई लगाने के बाद दोनों अस्तर को आपस में मिलाना है और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगा देना है। यहाँ से जॉर्जेट तिरछी रहेगी तो जॉर्जेट सिर्फ यहाँ तक अटैच होगी और इसके बाद यहाँ से छूट जाएगी। तो नीचे साइड की फिटिंग भी हमने कर दी है और ये देखिए यहाँ से हमारी जॉर्जेट और अस्तर अलग अलग हो गया है और इसी के जैसे हमने इस साइड की फिटिंग भी कर दी है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद इसमें हमने हाफ इंच का मार्जिन तो रखा ही था पीको के लिए, तो इसमें हम यहाँ पर पीको कर लेंगे। और पीको करने के बाद मैं आपको वेयर करके दिखाती हूँ ये कैसी लग रही है।
इस वाली ड्रेस को मैंने वेयर कर लिया है और इसका फाइनल लुक कुछ इस टाइप का आया है। नेक की फिटिंग देखिए कितनी बढ़िया आई है, एकदम परफेक्ट हमारा इसका नेक बना है। और ये रही हमारी हाफ इंच वाली पिनटेक्स। बेल्ट की फिटिंग भी देखिए कितनी बढ़िया आई है, बेल्ट हमारा बहुत ही बढ़िया लग रहा है। बाकी आप लोग बताना कैसा लग रहा है। और ये रही हमारी पूरी नीचे की फ्रॉक, जैसी आपने मुझे फ़ोटो भेजी थी सेम हमने वैसी ही बनाई है। और आप लोग कमेंट करके बताइए ये कितने परसेंट सेम बनी है और कैसी लग रही है। और जो स्लीव्स हैं, स्लीव्स देखिए उनके मैं यहाँ से ऐसे ऐसे लटक रही हैं तो हमारी भी लटक रही हैं। पूरी ड्रेस का लुक कुछ इस टाइप का आया है। तो आप लोग बताइए कि आपको ड्रेस कैसी लग रही है। अगर अच्छी लग रही है तो फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।